दोस्तों जय हिंद। आज के लेक्चर में हम शुरुआत करेंगे relation between efficiency and coefficient of performance से। इफिशियंसी हम हीट इंजन के लिए यूज करते हैं और कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस ये शब्द हम यूज करते हैं रेफ्रिजरेटर के लिए। अगर सोर्स और सिंक, मतलब जहां से हीट आएगी और जहां को हीट जाएगी, उनका टेम्परेचर अगर हम सेम रखते हैं for engine and refrigerator, then we can build up a relation between efficiency and coefficient of performance. Efficiency is equals to 1 upon 1 plus beta. इसके डेरिवेशन की कोई ज्यादा जरूरत नहीं है। ये रिलेशन वैलिड कब है वो फिर से बता दूं। This relation between efficiency and coefficient of performance is valid when both engine and refrigerator are running on the same source temperature and same sink temperature only. Okay, all right. हम इसके ऊपर एक क्वेश्चन करते हैं। एक क्वेश्चन इस प्रकार लिखो, एक example, efficiency, efficiency of heat engine, of heat engine working between, working between a given source and sink is 0.5 और फुल स्टॉप देके coefficient of performance, coefficient of performance of the refrigerator, refrigerator working between the same source and the sink will be, और चार ऑप्शन है, देखते हैं कौन कौन सही जवाब देगा बिना तुक्का मारे। ये चार ऑप्शन है भाई, दो मिनट का वक्त देता हूं, दो मिनट से कम समय में ये। सो ये रहा question, efficiency of a heat engine working, बता दिया ना मैं क्वेश्चन को, सॉल्यूशन देखना है ना सर, कितनी बार रिपीट करोगे क्वेश्चन। अच्छा, तो यहाँ पे पॉइंट फाइव क्या था, पॉइंट फाइव इफिशियंसी दी थी हीट इंजन की। यार हीट इंजन की बात करोगे तो इफिशियंसी वर्ड यूज होगा ना, कोई ऐसा तो नहीं कह रहा ना सर हीट इंजन की सीओपी बताओ मुझे, यार नहीं, ऐसा नहीं। सो, वो लिख दिया यहाँ पे पॉइंट फाइव, रिलेशन पहले पता था, यहाँ पे वही पढ़ा है मैंने, रिलेशन ये यहाँ पे लगा। कब लगाना है, जब क्वेश्चन के आगे देखो कहीं लिखा हो between the same source and the sink. अगर रेफ्रिजरेटर जो हीट इंजन के जगह पे लगा दो, मतलब जिसका सोर्स और सिंक का टेम्परेचर सेम हो, तब ये रिलेशन वैलिड है। तो यहाँ से चेक हुआ कि ये रिलेशन लगा सकते हैं क्या, जी हाँ लगा सकते हैं, लगा दिया हमारे बच्चों ने, ईटा को पुट कर दिया point five, one upon one plus beta आ गया, तो ये वन प्लस बीटा उधर चला गया, तो ये point five plus point five beta is equals to one, point five beta is equals to ये, ये, ये आंसर आ गया वन, ऑप्शन ए इज करेक्ट।
ठीक है, और दो चार क्वेश्चन लगा देते हैं हीट इंजन और एफिशिएंसी कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस के बीच में, फिर एंट्रोपी पढ़ेंगे, जीरोथ लॉ ऑफ THERMODYNAMICS, फिर जय हिंद जय महाराष्ट्र कर देंगे इस टॉपिक को। ठीक है, next time, next time, next time. Okay, so एक क्वेश्चन और लिया, heat engine reject 600 calories to the sink at 27 degree Celsius. तो रिवाइज भी हो जाएगा ना question. Amount of work done by the engine will be, अच्छा तो यहाँ पे इंजन दिया है और ब्रैकेट में लिया है temperature of source is 227 degree Celsius. चार ऑप्शन दिए हैं, हमें वर्क डन फाइंड आउट करना है बेटा, इंजन ने कितना किया होगा, कितना काम इंजन ने किया जब उसको हमने इंफॉर्मेशन में पढ़ा, तो 600 कैलोरीज की वो जब हीट एक्सट्रैक्ट करेगा, छोड़ेगा। और T1 दिया था 227, सोर्स का टेम्परेचर, सिंक का टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस दिया था, Q2 600 जूल था, वर्क डन हमें फाइंड आउट करना था। हमने देखा कैसे इसको स्टार्ट करें, तो हमारे पास इफिशियंसी के इतने फॉर्मूले हैं, एफिशिएंसी का in terms of temperature, efficiency in terms of work upon, uh, output upon input, in terms of heat absorb and heat released. तो हमने इन दोनों को इक्वेट करना चाहा, तो 1 minus T two by T one is equal to W by Q one किया, टी टू की वैल्यू हमने केल्विन में पुट की, सो वो टी टू क्या था रे 27, 27 प्लस 273 करेंगे बच्चे तो 300 मिलेगा, 227 प्लस थ्री, 273 करेंगे तो हमें मिलेगा 500। तो ये 300 और 500 केल्विन में पुट किया गया है, तो वहाँ से मुझे W by Q one is equal to two by five मिला। हमने कहा कि और हमें कुछ इक्वेशन लगेगा क्योंकि यहाँ पे दो अननोन आ गए W और Q1, और हमें तो Q2 गिवन है। हमने फिर वर्क डन का फॉर्मूला देखा, work done in this heat engine is Q one minus Q two, Q one minus Q two, वो यहाँ पे लिखा, ठीक है, जरूरी है ये फॉर्मूला भी समझना। सो Q1 यहाँ पे तो पता नहीं है, Q2 यहाँ पे 600 था वो लिख लिया। सो अभी मेरे पास दो इक्वेशन आ गए, ये और ये इक्वेशन, इन दोनों को सॉल्व करेंगे। कुछ नहीं किया है, यहाँ से Q1 की वैल्यू उठा ली मैंने, Q1 is equal to five W by two, उसको यहाँ पे पुट कर दिया, तो W is equal to five W by two minus six hundred मिला मुझे। इसको मल्टीप्लाई किया तो six hundred into two twelve hundred, अब ये 2 होल डिवाइडेड बाई 2 बन गया, उसको यहाँ पे मैं लेके गया तो ये टू डब्ल्यू बन गया। So two W is equal to five W minus twelve hundred, so five W minus two W हो गया मेरा three W, three W is equal to बारह सौ, सो डब्ल्यू मुझे मिल गया 400 कैलोरीज। हमें जूल में पूछा था तो बच्चों को पता है 4.2 से मल्टीप्लाई करेंगे कैलोरीज को तो वो आंसर हमें जूल में मिल जाएगा। तो इस क्वेश्चन को हमने किया, इसका सही जवाब हमें मिला फिर ऑप्शन ए, ठीक है, ओके। और एक क्वेश्चन करते हैं आगे। All right, so a Carnot engine, yes, किसी को कोई पूछना हो तो मुझे बीच में इंटरप्ट करे, बिल्कुल हिचकिचाए नहीं कि मैं अभी कैसे पूछूं।
एक और डाउट है।
यस बिल्कुल, या हम्म, साक्षी पूछो बेटा।
सर पूछना था ये फर्स्ट स्लाइड थी क्या?
हम्म, भूल गई, क्या पूछना था वही भूल गई।
नहीं सर, ये पूछना था ये फर्स्ट स्लाइड थी क्या?
हाँ हाँ, ये सेकंड स्लाइड थी, डोंट वरी। बस एक रिलेशन मैंने यहाँ पे लगाया, जो अभी आए उनको बता दूँ, ये रिलेशन लगाया है, फिर ये मैंने क्वेश्चन किया, तो मान लो ये पहला ही क्वेश्चन था, ठीक है। You miss a little bit only. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हम, अ, एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Carnot engine has efficiency 25%. It operates, it operates between reservoirs of constant temperature with temperature difference of 80 degree Celsius. पूर्ण विराम देके पूछा है what is the temperature, what is the temperature of the low temperature reservoir. उल्लू बनाने की कोशिश क्वेश्चन के द्वारा, ठीक है, ताकि बच्चे को यही कंफ्यूज है लो टेम्परेचर रिजर्वायर क्या होता है। ऑप्शंस दिया है, पहला माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, बहुत ठंडी होगी वहाँ पे, तो फिर ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस थोड़ा comfortable, minus thirty three degree Celsius, अरे रशिया में पहुँच गए, और यहाँ पे थर्टी थ्री डिग्री सेल्सियस वापस आ गया औरंगाबाद में। चार ऑप्शन दिया है, क्वेश्चन में जो पूछा है वो फाइंड आउट करो, मैं एक मिनट का वक्त दे रहा हूँ। सो, चलो सॉल्व करते हैं। यहाँ पे कैरनॉट इंजन दिया है जिसकी इफिशियंसी दी है 25%, इफिशियंसी यहाँ पे दी है 25%, मतलब 25 बाई हंड्रेड मतलब वन बाई फोर लिख सकते हैं इफिशियंसी। हमेशा देखना परसेंटेज से जब निकालोगे इफिशियंसी को एक या एक से कम आनी चाहिए, वो एक से ज्यादा आई तो मतलब कुछ गड़बड़ है या कैलकुलेशन मिस्टेक कर रहे हो, ठीक है। वन बाई फोर आया, सही है, ये पच्चीस बाई हंड्रेड वन बाई फोर ही होता है। Yes, it operates between the reservoir of constant temperature with a temperature difference of 80 degree Celsius, मतलब सीधा सीधा गणित नहीं दिया है उन्होंने। हीट इंजन में क्या होता है, ऊपर सोर्स होता है, नीचे क्या होता है, सिंक होता है। इसका टेम्परेचर टी वन, इसका टेम्परेचर टी टू, ये सोर्स होता है और ये सिंक होता है, और सिंक का ही दूसरा नाम होता है रिजर्वायर, ठीक है। और सोर्स को भी रिजर्वायर ही कहते हैं, मतलब यहाँ पे स्टोरेज, स्टोरेज को रिजर्वायर कहते हैं। तो यहाँ पे इन दोनों का सोर्स और सिंक, ये जो दो रिजर्वायर हैं, इनका टेम्परेचर डिफरेंस यहाँ पे दिया है 80 डिग्री सेल्सियस। तो T one minus T two eighty degree Celsius होगा।
Sir T one minus T two ही क्यों, T two minus T one क्यों नहीं? अरे भाई सोर्स का टेम्परेचर ज्यादा होगा ना, वहाँ से हीट ले रहा है वो और साइलेंसर से धुआँ छोड़ रहा है, उसके टेम्परेचर कम ही होगा, ठीक है। T one minus T two eighty degree Celsius वहाँ से मिला। पूछा क्या है, the temperature of low temperature reservoir, मतलब हमें टी टू कितना है ये पूछा है। सही सही जवाब हमें पूछा है कि टी टू का कितना होगा, ठीक है। इफिशियंसी का फॉर्मूला हमें पता है, इफिशियंसी इज इक्वल्स टू, बहुत सारे फॉर्मूला है उसमें से मैंने टेम्परेचर का चुना, एक दो तीन, तीनों में से मैंने टेम्परेचर का ये वाला इक्वेशन चुना, क्योंकि टेम्परेचर का ही पूछा है रिलेशन, हीट वर्क का कोई रिलेशन पूछा नहीं, पूछते तो यूज करते। वन माइनस टी, अगर कभी कंफ्यूज हो कि सर ऊपर T two by T one या ये T low upon T high, तुम ऐसा भी लिख सकते हो, लोअर टेम्परेचर वाला ऊपर, हायर टेम्परेचर वाला नीचे, ठीक है। मतलब इसको तुम टी एल और इसको टी एच भी लिख सकते हो इंस्टेड ऑफ टी वन और टी टू, अगर वो कंफ्यूज हो रहा है तुम्हें तो, ठीक है। पुट कर देंगे, ये आ जाएगा यहाँ पे one by four is equals to one minus, ना टी एल पता है ना टी एच पता है, तो इसको थोड़ा इक्वेट कर देंगे तो ये उधर चला जाएगा। So T L upon T H मुझे मिल जाएगा one minus one by four which is equals to three by four, ठीक है। सो एक रिलेशन हमें मिला T L upon T H is equals to three by four, इसका रेशियो मिला। क्या आंसर आया क्या? नहीं। आंसर कब आएगा? अभी आएगा स्टेप टू में। कहाँ से आएगा? ये रिलेशन यूज करना पड़ेगा, T one minus T two is equals to eighty degree Celsius, ठीक है। T one minus T two is equals to eighty degree Celsius, या वन टू के जगह पे टी एच और टी एल लिखना है तो वैसा भी लिख सकते हो। ओके, यहाँ से हमें क्या पूछा है? टेम्परेचर ऑफ लो रिजर्वायर, मतलब टी एल पूछा है, मतलब टी टू पूछा है, सिंक का टेम्परेचर पूछा है, और ये दो रिलेशन है, समझ गए हम, दो रिलेशन दो अननोन, दोनों टेम्परेचर पूछते तो दोनों भी बता सकते थे, लेकिन यहाँ पे हमें टी एल पूछा है, तो हम यहाँ से क्या करते हैं, यहाँ से हम टी एच को सब्स्टिट्यूट करते हैं। सो टी एच को अगर मैं लिखना चाहूँगा तो वो क्या हो जाएगा, four by three into T L, वो यहाँ पे पुट कर देते हैं तो हमारा आंसर आ जाएगा four by three into T L minus T L is equals to eighty. तो यहाँ से हम देखते हैं तो मुझे कितना मिल रहा है, ये T L is equals to, T L is equals to मिलेगा ये minus thirty three degree Celsius, ठीक है। सो इस प्रकार से इसका सही जवाब होगा ऑप्शन रशिया, रशिया नहीं, option C three minus thirty three degree Celsius, ये लगा दिया। क्वेश्चन उठाया है हमने, एन आइडियल कैर्नोट इंजन जिसकी एफिशिएंसी चालीस परसेंट है और which receives the heat at five hundred kelvin, अगर एफिशिएंसी पचास परसेंट कर दे तो इनटेक टेम्परेचर बताओ जब उसकी एफिशिएंसी पचास परसेंट हो जाएगी, keeping the exhaust temperature same. पहली बार चालीस परसेंट एफिशिएंसी पे चल रहा था इंजन, दौड़ रहा था, टेम्परेचर टी वन फाइव hundred kelvin ले रहा था, और एग्जॉस्ट छो जिस साइलेंसर से जो हवा छूट रही थी उसका टेम्परेचर टी टू था। अभी गाड़ी की एफिशिएंसी पचास परसेंट कर दी, टायर प्रेशर बढ़ा दिया होगा, उसको कुछ कर दिया होगा, उसने चेन ल्यूब वगैरह कर दी होगी तो गाड़ी की इफिशियंसी बढ़ गई, ठीक है। इनटेक टेम्परेचर बताओ जब इफिशियंसी 50% हो जाए, और हमने ये जो एग्जॉस्ट टेम्परेचर है वो कांस्टेंट रख रहा है जो पहले था, ठीक है भैया। 40% इफिशियंसी से पहले शुरुआत करते हैं। इफिशियंसी का formula 1 minus T two by T one, temperature के टर्म में दिया इसलिए 1 minus T two by T one suitable formula है, नहीं तो पता है इनमें से कोई भी एक उठा सकते थे। सो, फटाफट से 40% को क्या लिखोगे, 40 by hundred is equals to 1 minus T two कितना है, टी टू है, टी वन कितना है केल्विन में, अच्छी बात है, ये हो गया 500। और यहाँ पे ये दूसरा इक्वेशन मैं यहाँ पे बना के छोड़ देता हूँ, तुम आंसर मुझे बताना फिर इसको। ये 50% इफिशियंसी, तो इसको लिखेंगे 50 by hundred is equals to 1 minus इसका टेम्परेचर एक्स मान लेते हैं ना, और सेम एग्जॉस्ट टेम्परेचर तो टी टू बाई एक्स करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे तुम्हारे पास दो इक्वेशन आ गए और कितने अननोन है, दो अननोन है। इसको इक्वेशन 1 बनाओ और इसको इक्वेशन 2 बनाओ, सॉल्व करके मुझे बताओ। अगर यूट्यूब पे देख रहे हो तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिख के मुझे बताना कि करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। मैं तुम्हारे ऊपर छोड़ रहा हूँ ये कैलकुलेशन। सो बधाई हो, ऑप्शन बी करेक्ट है। अरे सॉल्व करते हैं। 1 minus T two by T one efficiency का formula, efficiency of Carnot engine पूछी है जो 100 और minus twenty seven, minus twenty three degree Celsius पे काम करे। शर्तें लागू ऐसी है कि जब इस फॉर्मूला में टेम्परेचर पुट करोगे तो हमेशा केल्विन में पुट करना, नहीं तो ऑप्शन सी करके आओगे तो फुल टॉस बॉल पे बोल्ड हो जाओगे। तो टी टू था यहाँ पे माइनस ट्वेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस, उसको केल्विन में कन्वर्ट करना है तो ये हो जाएगा 250 केल्विन, और टी वन था 100 डिग्री सेल्सियस तो वो केल्विन में हो गया 373, पुट कर दिया, ऑप्शन आया option B. Next question, next सवाल करते हैं। क्वेश्चन आया समझ में?
हाँ सर।
देखो वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को रीड करना। क्वेश्चन का इंटरप्रिटेशन ये यहाँ पे मैंने लिखा है। क्वेश्चन में दिया था कि दो इंजन से ए एंड बी सीरीज में लगाए हैं। ए इंजन हीट ले रहा है सोर्स से एट अ टेम्परेचर टी वन और छोड़ रहा है एट अ टेम्परेचर टी। वही उसके नीचे बी इंजन लगाया है जो ए टेम्परेचर टी पे वो छोड़ रहा था, बी उसे ले रहा है हीट को और वो टी टू पे उसे रिजेक्ट कर रहा है। पूछा है efficiency of A and efficiency of B अगर इक्वल हो तो वो टेम्परेचर टी जो है वो कितना होना चाहिए in terms of T one और टी टू। चार ऑप्शंस दिए हैं। तो यहाँ पे from given information efficiency of A is equals to efficiency of B हम लिखेंगे, बराबर है। तो इफिशियंसी का क्या फॉर्मूला होता है, 1 माइनस टी अपॉन टी वन लिखेंगे इसको, lower temperature upon higher temperature for this, lower temperature is T, higher temperature is T one, is equals to efficiency of B 1 minus lower temperature इसका क्या है टी टू, हायर टेम्परेचर क्या होगा टी वन। ऑब्वियसली टी टू छोटा ही होना चाहिए ना टी से, तभी तो इंजन वर्क करेगा, ठीक है। यहाँ से इसको सिंप्लीफाई करेंगे, 1 कट हो जाएगा, निगेटिव साइन भी चला जाएगा, तो मुझे यहाँ से मिल रहा है T upon T one. Colour क्यों चेंज किया सर आपने?
बहुत ज़्यादा कलर हो जाते हैं फिर। T upon T one is equals to T two upon capital T, भाई वाह रे वाह, T square is equals to T one into T two, और ये लगा चौका ऑप्शन डी। ठीक है, तो इस प्रकार से क्वेश्चन इजी होते हैं इस टॉपिक के अंदर। कॉन्सेप्ट भले ही लग सकती है डिफिकल्ट, क्योंकि ये थोड़ा सा रिलेटिवली नया टॉपिक होता है। दो तीन बार प्रैक्टिस से थ्योरी भी आसान हो जाएगी और क्वेश्चन तो काफी आसान इसके हैं। तो आज के लेक्चर में बच्चों।